Hello friends, welcome UPSC preparation only channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, सिक्सटी नाइन्थ bpsc देने वाले जितने सारे एस्पिरेंट्स हैं, आप सबके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आई है। आप सबको पता है कि 27 जून 2023 को जो है bpsc के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया और इसके तहत 15 जुलाई 2023 से ऑनलाइन फॉर्म जो है फिल करने का जो है डेट घोषित किया गया था। और उस टाइम जो टोटल सीट की संख्या थी वो आपको 235 सामान्य ग्रेजुएट बच्चों के लिए था। बाकी 111 पोस्ट जो है कुछ अतिरिक्त क्राइटेरिया के साथ, अतिरिक्त डिग्री के साथ जो जिनके भी पास वो सब डिग्री था तो वो सब फॉर्म फिल कर सकते थे, तो उनकी संख्या 111 थी। लेकिन सामान्य बच्चों की संख्या जो है, सामान्य ग्रेजुएट जो bpsc के द्वारा जो सामान्य रूप से जो अभी तक जिन सारे पदों को भरा जाता था तो उसकी संख्या 235 थी। और अब इसमें जो है 33 जो रिक्ति है उसको बढ़ा दिया गया है, यानी कि 33 पोस्ट जो है इसको इसमें ऐड कर दिया गया है। तो आप यहाँ पर जो है टोटल जो अब रिक्तियों की संख्या आपकी हो गई है ये दो सौ अड़सठ हो चुका है, यानी कि दो सौ अड़सठ अब जो है आपका टोटल वैकेंसी हो गया है सिक्सटी नाइन्थ bpsc में। और जो सबसे ज़रूरी बात है, जो सबसे इम्पोर्टेंट है इस बढ़ोतरी में, वो ये है कि जो सबसे दो पद जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, एक तो एसडीएम का पद और दूसरा जो है डीएसपी का पद। तो यहाँ पर एसडीएम के पद में तो कोई आ, कुछ भी ऐसा नहीं है, लेकिन जो डिप्टी एसपी का पद है, पुलिस उपाधीक्षक का जो पद है, इसको यहाँ पर ऐड कर दिया गया। और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो अनारक्षित वर्ग में टोटल नौ पद यहाँ पर है और एक इसमें से महिलाओं के लिए आरक्षित है। और अनुसूचित जाति के लिए दो पद है जिसमें से एक महिला के लिए आरक्षित है। अनुसूचित जनजाति के लिए कोई भी पद नहीं है। <clears throat> अत्यंत पिछड़ा वर्ग में टोटल जो है तीन पद है जिसमें से एक महिलाओं के लिए आरक्षित हो गया। पिछड़े वर्ग में कोई पद नहीं है और आर्थिक रूप से जो कमज़ोर वर्ग हैं उस कैटेगरी में टोटल दो पद है जिसमें से एक महिलाओं के लिए आरक्षित है। और जो पिछड़े वर्ग की महिलाएं हैं इन सब के लिए एक पद यहाँ पर है। तो टोटल जो है डिप्टी एसपी का जो पद है इसकी टोटल संख्या सत्रह है जिसमें से चार पद जो है महिलाओं के लिए आरक्षित हो गया। और बाकी यहाँ पर जो है काराधीक्षक का जो पद है उसको भी ऐड किया गया है। तो अनारक्षित श्रेणी में जो है चार पद है, एक महिलाओं के लिए आरक्षित, बाकी जो है यहाँ पर कोई नहीं है। तो आरक्षित जो जनरल कैटेगरी है उसमें ही ये चार पद को शामिल किया गया है जिसमें से एक जो है महिलाओं के लिए आरक्षित है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सहायक निबंधक सहयोग समितियाँ एवं समकक्ष, तो इस पद के लिए टोटल जो है पाँच यहाँ पर रिक्ति आई है और एक पद इसमें से महिलाओं के लिए है जनरल में। और एससी कैटेगरी में जो है एक पद है और महिलाओं के लिए कोई भी पद इसमें आरक्षित नहीं है। अनुसूचित जनजाति के लिए और अत्यंत पिछड़े वर्ग के लिए, पिछड़े वर्ग के लिए कोई पद नहीं है। आर्थिक रूप से कमज़ोर जो श्रेणी है उसमें एक पद है और इसमें से जो है महिलाओं के लिए कोई भी पद आरक्षित नहीं है। तो टोटल ये जो है सात पद यहाँ पर आपको दिख सकता है और टोटल इसमें से एक महिलाओं के लिए आरक्षित है। तो कुल मिलाकर ओवरऑल जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं तीस पद की बढ़ोतरी यहाँ हुई है। और कुछ अतिरिक्त मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधक विभाग जो है अधीक्षक उसके पद के लिए यहाँ पर टोटल पद जो है पाँच है, जिसमें से आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने स्क्रीन पर जो जनरल है और एससी कैटेगरी है, इन दोनों के लिए तो पद है दो और एक, लेकिन अनुसूचित जाति, जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, इन सब में जो पिछड़ा वर्ग में एक पद है और ई डब्ल्यू एस जो है उसमें एक पद है। तो टोटल पाँच पद, जिसमें से एक महिलाओं के लिए है और कुल मिला के ये पाँच और एक, तो इस तरह से कुल मिला के तैंतीस पद की बढ़ोतरी हुई। देखिए यहाँ पर जो इस बार स्वाभाविक बात है कि काफ़ी वैकेंसी कम आई है सिक्सटी नाइन्थ BPSC में पिछले कई सालों की अगर तुलना की जाए इस साल, लेकिन जो सीटों की संख्या है वो उतना मायने नहीं रखता है स्टूडेंट्स के लिए। अगर आगे पीछे थोड़ा बहुत होता है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट जो कुछ पोस्ट होता है वो स्टूडेंट में एक एनर्जी पैदा करता है। स्टूडेंट को जोश लाने में, अपनी तैयारी को और मजबूत बनाने में जो सबसे महत्वपूर्ण योगदान है वो संख्या से ज़्यादा इम्पोर्टेंट पद का यहाँ पर रोल होता है, क्योंकि संख्या तो आपको एक ही पद चाहिए और अगर 10, 20, 25, 50, 100 बढ़ भी जाए, अगर आपकी अच्छी तैयारी है फिर भी आपका सिलेक्शन होगा और कुछ घट कम भी रहे तो भी आपका सिलेक्शन हो सकता है अगर आप अच्छी तैयारी करके रखें हैं। लेकिन जो एक आकर्षक होता है कोई भी जो BPSC या स्टेट पीसीएस का जो कोई एग्ज़ाम है या सिविल सर्विसेज का कोई भी एग्ज़ाम है, उसमें आकर्षण तब आता है जब अच्छे अच्छे पदों की संख्या भी जो है उसमें रहती है, चाहे उसकी संख्या कितनी भी कम या ज़्यादा क्यों ना हो। तो अभी तक डीएसपी और एसडीएम का पोस्ट इस बार एक भी नहीं था, इसलिए बच्चों में थोड़ी निराशा का भाव था और बस पढ़ रहे थे लेकिन उस तरह का जोश नहीं आ पा रहा था, क्योंकि फाइनली सिलेक्शन होने के बाद, टॉपर बनने के बाद भी आपको जो है वो पद नहीं मिल पाता जो आमतौर पर स्टूडेंट जिसके लिए इस एग्ज़ाम को देते हैं। लेकिन अब आपको पढ़ने का और खूब मन से पढ़ने का एक वजह मिल गया है, क्योंकि डीएसपी का पद अगर इसमें शामिल हुआ है तो ये बहुत अच्छी बात है कि कम से कम आपको, अगर आप टॉपर बनते हैं या बहुत अच्छा आपको मार्क्स आता है तो एटलीस्ट आप डीएसपी का जो पद है वो प्राप्त कर सकते हैं और जो एक चक्रव्यूह है बार बार एग्ज़ाम देने का, उस चक्रव्यूह से खुद को बाहर निकाल सकते हैं। तो चलिए, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी खुशखबरी है उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो सिक्सटी नाइन्थ BPSC में अपीयर होने जा रहे हैं। आप सब बस अच्छे से तैयारी करें और प्रयास करें कि आपका जो एक सीट है वो रिजर्व हो और जो एक सीट है वो पुलिस उपाधीक्षक का अगर हो तो ये सबसे अच्छी बात होगी। चलिए, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। धन्यवाद।